गलवान वन, गलवान टू, हर बार किसी न किसी साजिश की फिराक में चीन और हर बार भारत से मुंहतोड़ जवाब मिलने के बाद भी लगातार उसकी हरकतें जारी है। इसी पर हम हल्ला बोल करेंगे, लेकिन बड़ी खबर के साथ हम शुरुआत कर रहे हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की बैठक इस वक्त भी जारी है। चीन से तनाव पर उच्च स्तरीय बैठक हो रही है और इस बैठक के जरिए खाका तैयार किया जा रहा है। राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री की अध्यक्षता में यह बैठक इस वक्त भी जारी है। पैंगोंग में बनी स्थिति पर बैठक हो रही है कि आखिर हिंदुस्तान की क्या रणनीति हो, क्योंकि याद रखिए काला टॉप पहाड़ी पर जिस तरह से एक दूसरे के टैंक फायरिंग रेंज में है, उसको लेकर परिस्थिति इस वक्त नाजुक है। एनएसए अजीत डोभाल उसमें मौजूद हैं, सेना प्रमुख मौजूद हैं। पैंगोंग में बनी स्थिति पर यह बैठक हो रही है। और आज हम हल्ला बोल करेंगे उन दो चुनौतियों पर जो देश के सामने मुंह बाए खड़ी है। कोरोना संकट और लॉकडाउन की वजह से देश की अर्थव्यवस्था जो बेहाल है। अप्रैल से लेकर जून तक की तिमाही में जीडीपी शून्य से तेईस दशमलव नौ फीसदी नीचे गिर गया है। चालीस साल में ऐसा पहली बार हुआ है। ये दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। एक तरफ चीन के साथ जो सरहद पर परिस्थिति बनी हुई है और इधर पहली तिमाही में अर्थव्यवस्था के करीब करीब सारे सेक्टर्स का ग्रोथ माइनस में है। दूसरी ओर साजिश नाकाम हो जाने के बाद चीन बौखला गया है और ऐसी परिस्थिति है जहां टैंक एक दूसरे के फायरिंग रेंज में आमने सामने है। आइए अब आपको सबसे पहले अपनी ये रिपोर्ट दिखाते हैं चीन के साथ पैदा हालात पर इस वक्त परिस्थिति क्या है और कैसे भारतीय सेना उसका मुकाबला कर रही है। गलवान में पिटने के बाद भी जो ना सीखे उसे चीन कहते हैं। गलवान टू की फिराक में जो पैंगोंग सो में दूसरी बार पिटे उसे चीन कहते हैं। बार बार मुंह की खाने के बाद भी जो आंखें तरेरे वो धोखेबाज देश चीन ही है।
विस्तारवाद का युग समाप्त हो चुका है।
इतना तो तय है कि चीन अपनी चालबाजी से बाज नहीं आने वाला। आज काला टॉप रेंज में भारत और चीन के टैंक एक दूसरे के फायरिंग रेंज में आ गए।
भारत के भीष्म के सामने चीन के टैंक है। LAC पर आमने सामने सेना और तनातनी तेज है। इस तस्वीर को देखिए, यहाँ पैंगोंग झील है, ये एरिया फिंगर फोर है, यहाँ भारत के टैंक तैनात है, भारत की सेना तैनात है। कुछ दूर पर चीन की सेना और उसके टैंक है। भारी हथियारों के साथ पूरा लश्कर भी तैनात है। चीन और भारत के बीच तनातनी इस मोड़ पर आ गई है कि दोनों के टैंक आमने सामने फायरिंग रेंज में है। एक छोटी सी गलती LAC पर शोले भड़का सकती है। ये तस्वीर LAC पर तनाव की कहानी बयां करती है। एक तरफ चीन LAC के नजदीक में चालबाजी कर रहा है, तेवर दिखा रहा है, दूसरी तरफ ब्रिगेडियर स्तर की बातचीत भी चल रही है। ऐसा कम ही होता है जब भारत और चीन के टैंक आमने सामने हो। इसका साफ मतलब है कि LAC पर तनाव काफी बढ़ गया है। चीन की ये बौखलाहट 29 अगस्त की रात को पड़ी मार को लेकर है। तस्वीर में जहाँ भारतीय सेना दिख रही है वो काला टॉप पहाड़ी है। इस पहाड़ी को लेकर चीन चिढ़ा हुआ है। इस पहाड़ी पर चीन की नजर है क्योंकि यहाँ से पैंगोंग झील की पूरी निगरानी की जा सकती है। जिस भी सेना ने यहाँ कदम गाड़ लिए वो ऊंचाई का फायदा उठाते हुए पूरे इलाके पर अपनी पैठ बना सकता है। जंग के हालात में काला टॉप की ऊंचाई खेल पलट सकती है। 29 अगस्त को चीन के 200 सैनिकों ने LAC पर पैंगोंग सो के दक्षिणी किनारे पर यथास्थिति बदलने की कोशिश की थी। वहीं पर जो मार पड़ी, चीन उससे बौखलाया हुआ है। चीन ने इस इलाके में टेंट लगाने शुरू कर दिए थे, सड़कें बना रहा था, लेकिन चीन की हर चाल पर नजर रखने वाले जवानों ने उन्हें रोका तो वे झड़प करने लगे। तब उन्हें करारा जवाब मिला, मुँह की ऐसी खाई कि बौखलाकर अब आँखें तरेर रहा है।
जो हमारे तरफ LAC के प्रति ठाकुंग एरिया में हम लोग को सूचना मिली कि चीन अपने फोर्सेस को लेकर वहाँ पे अपनी विस्तारवादी प्रक्रियाओं को अंजाम देने की कोशिश बातचीत के आड़ में अपने फोर्सेस को वहाँ मूव कर रहा था। और जाहिर सी बात है कि जैसे भारतीय सेना को ये पता चला तो क्योंकि डोमिनेशन ऑफ हाइट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हमारे तरफ LAC का जो है उसमें हमारे ट्रूप्स जाके उस पर ऑक्यूपाई कर लिए हैं और वहाँ पे हम लोग का स्ट्रेटेजिक एडवांटेज बनाए रखा है।
ताजा हालात यह है कि पैंगोंग झील के दक्षिण में स्थित कालाटॉप की पहाड़ी पर भारतीय सेना तैनात है। कालाटॉप के निचले इलाके में चीन ने हथियारबंद जवानों और टैंकों की तैनाती कर दी है। कालाटॉप पर मौजूद भारतीय सेना के जवान भी हथियारबंद हैं। टैंकों की टुकड़ी भारतीय सेना के साथ मौजूद है। खबर है कि चीनी सेना हल्के और भारी दोनों तरह के टैंक से लैस है।
चीन को जवाब देने के लिए भारत के टी नाइनटी टैंक्स तैनात हैं। ये ताकतवर टैंक चीन के दांत खट्टे कर सकता है। टी नाइनटी के आगे चीन का टी फिफ्टीन टैंक है। भारत के टी नाइनटी के सामने चीन के टैंक कहीं नहीं टिकते। इसके अलावा चीन से निपटने के लिए भारतीय सेना ने एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल की भी तैनाती की है। मई में गलवान घाटी में चीन के साथ हुई झड़प के बाद से ही लगातार सैन्य और कूटनीतिक स्तर पर चीन से बातचीत चल रही थी, लेकिन धोखेबाजी की चीन की फितरत बदलती नहीं। वो सबक भी उसे नहीं याद जो भारतीय सेना ने गलवान में सिखाया था। लाख बार झूठ बोलकर सच छिपाने की कोशिश पहले ही नाकाम हो चुकी है। चीन के कांगजेवा इलाके में बना चीनी सेना का वॉर मेमोरियल बता रहा है कि यहीं पर दफन है चीन के वो जवान जिन्हें हिंदुस्तान की सेना ने गलवान की पहाड़ियों में 15 जून को मौत के घाट उतार दिया था।
भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की।
इधर LAC पर तनातनी जारी है और विपक्ष ने सियासी चढ़ाई कर दी है।
देश की सेनाएँ तो रक्षा कर रही हैं, वो तो निडर होकर सीना थामे खड़ी हैं, परंतु देश के प्रधानमंत्री मोदी जी कहाँ हैं? उनकी लाल आँख चीन को दिखाकर वो बात कब करेंगे? चीन को करारा जवाब कब देंगे? चीन से लाल आँख में बातें कब करेंगे? देश की सरजमी से चीनी कब्जा कब छुड़वाएँगे?
की सेना ने क्या किया है? Thwarted the Chinese intentions, China के इंटेंशन को रोक दिया है, सफलतापूर्वक रोक दिया है। और हमारी जो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है, जिसको हिंदी में संप्रभुता कहते हैं, उसको बजाय रखा है, उसे कायम रखा है। अरे संप्रभुता कायम है, हमारे आर्मी में साहस है, हमारे प्रधानमंत्री और हमारे सरकार में बिल्कुल आत्मविश्वास है, तो ऐसे में कांग्रेस को क्या परेशानी है? वो क्यों रो रहे हैं? हम ये जानना चाहते हैं।
गलवान में चीन पर पीछे हटने का भरोसा करने वाली भारतीय सेना अब चीन की हर चाल को पहले से भांप कर करारा जवाब देने की स्थिति में है और पूरी तरह से तैनात और तैयार है। अभिषेक भल्ला और मंजीत नेगी के साथ आज तक ब्यूरो। डॉक्टर sambit patra, राष्ट्रीय प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के, सुप्रिया श्रीनाते प्रवक्ता, राष्ट्रीय प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी के हमारे साथ चर्चा में शामिल हो रही है। sambit patra जी, कांग्रेस पार्टी पूछ रही है लाल आँखें कहां हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की? सवाल यह है कि लगातार आँखें तरेर रहा है चीन और काला टॉप पर जो इस वक्त परिस्थिति है वो जरा संगीन बनी हुई है। डॉक्टर पात्रा।
देखिए, दो बातें हैं। पहली बात तो है लाल आँखें हैं हमारे पास, और अभी आपके रिपोर्टिंग ने बिल्कुल सही तरीके से बताया कि किस प्रकार लाल आँखों के कारण गलवान में भी और उसके आगे अभी जो उनतीस तारीख को हुआ उसके कारण चीन को कहीं ना कहीं पीछे हटना पड़ा है। ये तो नतीजा लाल आँख का ही है। मगर मैं बोलता हूँ, जब हम लाल आँख दिखाते हैं तो ये लाल मिर्च कांग्रेस को क्यों लगती है? मैं कविता लिख के लाया हूँ, आज कविता ही सुना देता हूँ, इसी में सारा उत्तर है। देखिए, दरअसल कल से कांग्रेस बहुत परेशान है और मैं बताता हूँ ये परेशानी की सबब क्या है। जब से ये चीनी कबर दिखा है ना, आपने कल आज तक ने एक्सपोज किया है कि बहुत सारे चीनी सैनिक मारे गए थे हिंदुस्तानी सैनिकों के हाथों और उनके कब्र को आपने दिखाया है, तब से कांग्रेस परेशान है। देख चीनी सैनिकों का कब्र, कांग्रेस का टूट रहा है सब्र, यह रिश्ता क्या कहलाता है? तमाचा चीन पर और कांग्रेस गाल सहलाता है, तमाचा चीन पर और कांग्रेस गाल सहलाता है। सीमा पर हर हरकत की तुम अनदेखी करते थे, लाल आँखें तो छोड़ो तुम नजर मिलाने से डरते थे। जब डोकलाम में मेरा सैनिक झेल रहा था सर्दी, गुपचुप चीनी मुलाकातों से तुमने तो हद कर दी थी। एमओयू का सौदा क्या है, एमओयू का सौदा क्या है, कांग्रेस देश को बतलाओ, सीमा की हरकत पर चुप्पी क्यों थी हमको समझाओ। अब एमओयू का मतलब सबकी समझ में आता है, तमाचा चीन पर और कांग्रेसी गाल सहलाता है, कांग्रेसी गाल सहलाता है। देखिए अंजना जी, आपके रिपोर्ट ने भी कहा है कि हिंदुस्तान की सैनिकों ने चीनी सैनिकों पर तमाचा मारा है।
सुप्रिया श्रीनाथ जी। हम्म।
मैं आज हिंदुस्तान की सैनिकों को नमन करता हूँ, सैल्यूट करता हूँ और यह पूछना चाहता हूँ कि कांग्रेसी रो क्यों रहे हैं, उनका गाल लाल क्यों हो रहा है?
सुप्रिया जी, संबित जी आप ही से सवाल पूछ रहे हैं, आप लोग आखिर क्यों इस पर हो हल्ला मचा रहे हैं?
अंजना जी देखिए, ऐसा है कि
जी, लेकिन सवाल यह है कि जो परिस्थिति बनी हुई है वो है संगीन, बताइए।
मैं उस बात का भी जवाब दूँगी, लेकिन पहले मैं यह कहूँगी कि हमारी सेना के शौर्य पर बहस की कोई गुंजाइश ही नहीं है। उन्होंने हमेशा शौर्य और पराक्रम दिखाया, आज भी दिखा रहे हैं।
हम्म।
मैं बड़ी विनम्रता से भाजपा के प्रवक्ता जो आए हुए हैं उनसे कहूँगी, ये बड़ा गहन गंभीरता मुद्दा का मामला है और इस पर इस तरह की स्टार प्लस के सीरियल्स को कोट करना मुझे लगता है कि इस मामले को और सेना के शौर्य को बहुत ही निम्न स्तर तक गिरा देता है। बहस का एक स्तर होना चाहिए। खैर, उनसे मैं आशा भी नहीं करती हूँ। कुछ भी बोलने से पहले मैं उनको जरूर ये बताना चाहती हूँ कि इंडियन आर्मी के तमाम ऑफिसर्स ने जिन कब्रों का ये जिक्र कर रहे हैं उसके बारे में पहले बता दूँ, आगे बढ़ने से पहले इंडियन ऑफिस आर्मी के तमाम ऑफिसर्स ने खुलकर कहा है कि ये ओल्ड पीएलए का अगस्त 2011 की कब्रें हैं। अच्छा है हमें चीन की कब्रें दिख रही है, लेकिन उसको दुष्प्रचार और झूठ बोलकर मत दिखाइए, ये मैं भाजपा से कहना चाहती हूँ। देखिए, दो तरह की बातें हो रही हैं। जो भारतीय फौज ने किया हम उनसे वही अपेक्षा करते हैं, इसीलिए हम उनका नमन करते हैं, उनके शौर्य के आगे सर झुकता है। लेकिन इसमें कहीं ना कहीं सरकार की कूटनीति पूरी तरह से फेल होती जा रही है।
आ रही हूँ, आ रही हूँ, वन
आपकी ऑनवॉय लेवल पे बात हुई, आपकी कोर कमांडर लेवल पर बात हुई, आपकी हर तरह से बात हो रही है चीन से पिछले पाँच महीने से। और चीन ने नॉर्थ pangong lake में आठ किलोमीटर तक अंदर आ गया है, वहाँ से निकलने को तो मना ही कर दिया है। अब साउथ पैंगोंग सो में भी आ रहा है। जिस पहाड़ी का आप जिक्र कर रही हैं, ब्लैक टॉप और जो हेलमेट टॉप चीन ने कब्जे में किया हुआ है, वो साउथ pangong lake में है। तो सरकार की बात कैसे माने, क्योंकि एमईए जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के मंत्री हैं जयशंकर जी, उन्होंने अभी थोड़े दिनों पहले ही कहा है कि मेरे पास शब्द ही नहीं है जिससे मैं समझ पाऊं कि चीन बाहर क्यों नहीं जा रहा है। तो इतनी तो दरकिनार सरकार कर रही है कि सरकार समझ ही नहीं पा रही कि आंसर क्या दे। भाई सवाल तो पूछना हमारा काम है, आप दो सूरत में आंसर नहीं देते, या तो आपके पास जवाब नहीं है या आप जानबूझकर छुपा रहे हैं। झूठी खबरों को और इतनी गंदी लेवल की पोएट को सुनाना, मुझे लगता है कि इतने बड़े मुद्दे को बहुत गंदे स्तर तक गिराना होगा। वैसी बहस मत करिए, बहस मुद्दों की और फैक्ट्स पे करिए, क्योंकि ये
संबित जी, संबित जी,
मैं उत्तर देता हूँ।
हमारी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी का सामना है।
चलिए ठीक।
रास्ता तो सरकार को निकालना है, चीनी सेना वापस नहीं जा रही है, ये यथास्थिति है, अब क्या?
नहीं अंजना जी, अब मैं जवाब देता हूँ। अंजना जी, अभी मैं आपकी रिपोर्टिंग को सुन रहा था, बहुत अच्छे तरीके से आज तक ने कहा कि चीन को मुँह की खानी पड़ी है, चीन को तमाचा पड़ा है, चीन को पीछे हटना पड़ा है, काला टॉप हिंदुस्तान के कब्जे में है, ये तो मैं आज तक से अभी मालूम पड़ा मुझे। और ये अभी कह रहे हैं कि नहीं नहीं हम तो पीछे हैं, ऐसा तो नहीं चलेगा। दूसरी बात है, इन्होंने कहा गंभीरता होनी चाहिए और एक चर्चा का स्तर होना चाहिए। बिल्कुल मैं सहमत हूँ। मैं तो कहता हूँ कांग्रेस के साथ चर्चा ही नहीं करना चाहिए। इनका स्तर तो यह है कि इनके घर में जी ट्वेंटी थ्री की लड़ाई हो रही है, इनसे वो तो संभल नहीं रहा है। कपिल सिब्बल और वो आजाद, गुलाम नबी आजाद, ये तो हाथ से छूटे पड़े हैं, ये चले हैं चीन को कंट्रोल करने। पहले ही अपने स्तर को ठीक करे, घर के अंदर पहले अध्यक्ष की नियुक्ति कैसे करते हैं, उसकी कूटनीति कैसे होती है, उसकी डिप्लोमेसी कैसे होती है, उस विषय में चर्चा करें। चीन संभालने के लिए मोदी जी हैं, आप चिंता बिल्कुल ना करें, पहले घर संभालिए, नंबर एक। नंबर दो, आपने कहा कब्र की बातें झूठी है। मैंने कहा था ना कि चीन के पीएलए के हैवानों के कब्र को देखकर कांग्रेस पार्टी का सब्र टूट गया है। ये वही कांग्रेस पार्टी है जिन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक के बाद कहा था अरे सारे लोग कह रहे हैं ये तो झूठी है, सर्जिकल स्ट्राइक थोड़ी हुआ है, ये तो खून की दलाली है। एयर स्ट्राइक के बाद इन्होंने कहा था कुछ नहीं हुआ है, ये चार पेड़ और कुछ चिड़िया मार के आए हैं इंडिया वाले। ये तो वो लोग हैं जो हर चीज पे सबूत मांगते हैं। आज भी कांग्रेस पार्टी, और मुझे धिक, ये धिक्कार योग्य लगता है, धिक्कार है कांग्रेस पार्टी के ऊपर कि आप देखिए इनकी मानसिकता को। ये जो 20 जवान हमारे शहीद हुए थे, उन शहादत प्राप्त जवानों के खिलाफ कह रहे हैं कि उन जवानों ने एक भी पीएलए के हैवान को नहीं मारा, और ये जो कब्र आज तक और तमाम इंडियन चैनल्स दिखा रही है और सच्चाई दिखा रही है, उस पर भी ये सवाल या निशान लगा रहे हैं। और मैं आपको बताऊं, पीएलए के अंदर एक डिस्कंटेंट है, एक असंतोष का भाव है, जिसका कारण है कि ये अंदर की फोटोएं आज लीक हुई हैं। चाइना के अंदर भी एक डिस्कंटेंट है। और अंत में देखिए, कूटनीति का विषय आप लोग कर रहे थे, मैं आपसे इतना ही सवाल पूछता हूं जाते जाते, आप बताइए वो कूटनीति क्या थी? वो जो शर्मल शेख वाली कूटनीति थी जिसमें मनमोहन सिंह जी जाते थे और जाके कहते थे कि हाँ, बलूचिस्तान के अंदर जो आतंकवाद हो रहा है वो तो इंडिया के कारण आतंकवाद हो रहा है। वो कूटनीति क्या है जो एमओयू आप साइन करते हैं, मां बेटे जाके 2008 में एमओयू साइन करते हैं, चीन से पैसा ले लेते हैं और बदले में कितने किलोमीटर्स की जमीन आप सरेंडर कर देते हैं, ये पूरा हिंदुस्तान जानता है। इस कूटनीति के बारे में बताइए, लफबाजी से बात नहीं चलेगी।
सर, लेकिन एमओयू और सी सीडब्ल्यूसी की के में चुनाव होते हैं या नहीं होते हैं, इससे चीनी सेना वापस चली जाएगी?
नहीं, एमओयू तो चाइना के, अंजना जी मैं इसमें बता दूं, जिस एमओयू का मैंने जिक्र किया है वो एमओयू मां बेटे और चीन के बीच में हुआ था।
इनकी कविता सुनकर तो जरूर चली जाएगी।
नहीं नहीं, कोई नहीं, कोई बात नहीं है। मैं तो कहता हूं आप कविता भी मत सुनिए, बिल्कुल आप पहले जाके सीडब्ल्यूसी के अध्यक्ष का चयन करिए। मैं कह रहा था जिस एमओयू के विषय में मैं बता रहा था वो एमओयू किसी और देश के साथ नहीं, शी जिनपिंग के साथ ही सोनिया जी और राहुल जी ने साइन किया था। और उसके बाद अंजना जी आपको जान के आश्चर्य होगा, जबकि उस समय के प्रधानमंत्री देश में डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, बीजिंग में जो ओलंपिक हुआ उसमें डॉक्टर मनमोहन सिंह को नहीं बुलाया गया, उसमें सोनिया जी को बुलाया गया स्पेशल गेस्ट करके, और सोनिया जी शी जिनपिंग के साथ बैठी। क्या है ये, क्या कारण है? मैं पूछना चाहता हूं क्या कारण है? 600 इंकर्शन हुए और डोकलाम जब होता है चीनी टेंट के नीचे राहुल गांधी पकड़े जाते हैं। पहले तो आप लोगों ने आप लोगों ने ये news चलाया कि राहुल गांधी चीनी टेंट पे पकड़े गए हैं।
अंजना जी मैं बोल
रणदीप सिंह सुरजेवाला
अरे संबित जी, आ रही
सकती हूँ क्या?
और कांग्रेस ने उसको नकार दिया कि ये झूठी बातें हैं, ये झूठी बातें हैं।
हूँ, आ रही हूँ सुप्रिया जी, आ रही हूँ।
बाद में फोटो सामने आ गया, पूरा का पूरा वाड्रा कुनबा चाइना के साथ गुपचुप गुपचुप रात को बात कर रहा था, ये सारा विषय सामने आ गया। इसीलिए तो हमने सवाल पूछा कि कबर उनका है, सबर इनका टूट रहा है, इसका जवाब कौन देगा?
पुराने पन्नों को पलट पलट कर वो आप ही को कटघरे में खड़ा करेंगे सुप्रिया जी, क्योंकि पुराने पन्नों में ऐसे कुछ लिखावट है जिससे कई बार उनको सवाल खड़े करने का मौका मिलता है, ये भी एक सच्चाई है।
आप, आप भाजपा से सवाल करिए नॉर्थ पर तो साउथ का जवाब देंगे। आपका सवाल क्या था, जवाब इनका सुन लीजिए। लेकिन क्योंकि इनको निम्न स्तर की पोयम अच्छी लगती है, मैं भी आज कुछ सुनाई देती हूँ sambit patra को। कांग्रेस की कलह से हैं बड़े परेशान, क्योंकि नहीं ये समझते लोकतंत्र की पहचान।
क्यों आप क्यों स्तर गिरा रही हैं?
हमारी सुनिए मेरी बात, लोकतंत्र की पहचान, हमारी चिंता छोड़ो, अपनी जिम्मेदारी से अब तो मुंह ना मोड़ो। कोरोना और चीन पर मूंदी हैं आंखें, बेरोजगारी और भूख फैलाती हैं अपनी शाखें।
हम्म,
नेपाल से भी अब नहीं है हमें बख्शा, अब तो करो नीट में फंसे बच्चों की तुम रक्षा। कहां है लाख आंख और कहां है मुंह तोड़ जवाब, मोदी जी धराशायी कर दिया आपने इस देश के सारे ख्वाब। सवालों से कब तक भागेंगे आप, धोते नहीं धुलेंगे इस देश के खिलाफ आपके पाप। तो ये है आपकी असलियत। अब मैं कुछ बातें बता देती हूँ, क्योंकि sambit patra जी सवाल का जवाब तो देते नहीं है, हमेशा इधर उधर की बातें ही करते हैं।
ये सब आप लोग अभी अभी लिखते हैं या गोला बारूद पहले से तैयार करके लाते हैं?
तो अब मैं बातों का कुछ उत्तर दे ही देती हूँ। अभी इन्होंने कुछ बातें कही गुपचुप।
सुप्रिया जी माफ कीजिएगा, बस पूछ रही हूँ, ये सब आप लोग अभी ऑन द स्पॉट लिखते हैं या गोला बारूद तैयार रखते हैं?
नहीं नहीं, ऐसा है कि मुझे लिखने पढ़ने का थोड़ा शौक है,
जी <laughs> ठीक है, अपनी बात कहिए, अपनी बात कहिए, आ, आ, आप ही से जवाब लेंगे।
जब ये बोल रहे थे तो लिखने पढ़ने का थोड़ा शौक है, लिख लिया, क्योंकि मुझे लगता है इनको इसी तरह की भाषा समझ में आती है।
एक बार जरा फुल फ्रेम वो ग्राफिक्स भी अर्थव्यवस्था का दिखा दीजिएगा। सुप्रिया जी, हम अर्थव्यवस्था के ग्राफिक्स दिखा रहे हैं क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ी चिंता होनी चाहिए। संबित जी देखिए, कोरोना काल में जिस तरह से हिंदुस्तान के जीडीपी में हमने गिरावट देखी है, हम आपको कंपैरिजन में तमाम देशों को दिखा रहे हैं। चीन को एक तरफ देखिए, लेकिन सवाल यह है कि भारत का जो इस वक्त परेशानी का सबसे बड़ा कारण है वो ये परिस्थिति है सर, देखिए, जिसमें तेईस दशमलव नौ की गिरावट है। England, France, Italy, Canada, Germany, Japan, America, सबका हम स्तर दिखा रहे हैं इसी गिरावट में जो जीडीपी में देखी गई है। लेकिन हमारी गिरावट, हमारा जो घटा है जीडीपी, वो सबसे ज्यादा है और ये एक बहुत बड़ी चिंता का सबब है भारत की नजर में। अब आप एक बार सुप्रिया जी बोल लें इन तमाम मुद्दों पर, क्योंकि उन्होंने कविता से तमाम मुद्दों को छू दिया था, तो मैंने ये दिखा दिया है, फिर चर्चा आगे लिए चलेगी। सुप्रिया जी।
मैं आर्थिक स्थिति पे बोलूं,
हाँ बोलिए।
अर्थव्यवस्था की जहां तक बात है, 24 परसेंट, 23.9 को मोटा मोटा 24 परसेंट मान लीजिए, ये गिरी नहीं है, ये संकुचित हुई है। तो पिछले एक साल में जून से लेकर अभी तक जीडीपी का एक चौथाई हिस्सा नष्ट हो चुका है। और मैं आपको बताऊंगी कि ये ज्यादा क्यों हुआ है अंजना जी। ये ज्यादा इसलिए हुआ है क्योंकि बाकी देशों में कोविड या कोरोना की महामारी से पहले अर्थव्यवस्था सुचारू रूप से चल रही थी, हमारे यहां ऐसी स्थिति नहीं थी और इस सच से भाजपा भाग नहीं पाएगी। सात तिमाही जो कोविड के पहले थी, सेवन क्वार्टर से लगातार हमारी अर्थव्यवस्था गिर रही थी। पिछले चार सालों में वित्तीय वर्ष 17, 18, 19 और 20 में हमारी अर्थव्यवस्था गिरते गिरते 17 से 20 तक आधे पर आ गई। तो नोटबंदी, त्रुटिपूर्ण जीएसटी, आनन फानन में लिए गए डिसीजंस और फिर कोरोना ने उसमें बिल्कुल आग में घी डालने का काम किया। सरकार कोरोना के पीछे बिल्कुल नहीं छुप सकती है, क्योंकि ये इनकी अकर्मण्यता, इनके जिसको इनएक्सपीरियंस कहते हैं उसका नतीजा है इस अर्थव्यवस्था का गिरना। और ये एक आंकड़ा मात्र नहीं होता है। आप सेक्टर पे सेक्टर देखिए, manufacturing 40 percent contraction, construction 50 percent contraction, transport, trade, hospitality 50 percent contraction. आप सेक्टर पे सेक्टर उठा के देखिए और आने वाले दिनों में दूसरी और तीसरी तिमाही में ये बहुत बदलने वाली नहीं है सूरत। और ये सिर्फ एक आंकड़ा नहीं है, ये दिखाता है बेरोजगारी, ये दिखाता है भुखमरी, ये
अंजना जी,
हाँ,
दिखाता है गरीबी और ये दिखाता है कि सरकार के पास अपनी विफलताओं को छुपाने के लिए कोरोना के अलावा और कोई चारा नहीं है अब।
संबित जी जवाब दीजिए।
लेकिन विफलताएं कब तक छुपाइएगा आप?
संबित जी, संबित जी जवाब दीजिए
मैं जवाब दे रहा हूं, जवाब दे रहा हूं। देखिए, पहले तो इन्होंने कविता से शुरू किया, बड़ी कमाल की बात है। जब मैं चीन पे कविता सुनाता हूं तो वो निम्न स्तर की बहस हो जाती है, और जब ये कविता सुनाती हैं तो इनको पद्म विभूषण मिलना चाहिए। मैं तो रिकमेंड करता हूं इस शो के बाद तुरंत पद्म विभूषण दिया जाए इनका।
आपको वही समझ में आती है ना, इसलिए ऐसी बहस करनी पड़ती है।
नहीं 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 तो तो आप मेरे स्तर पे क्यों आ गई? आप तो महान हैं, आप तो ऑस्कर विनर हैं, आप तो नोबेल प्राइज विनर हैं, आप मेरे स्तर पे नहीं नहीं नहीं, नहीं आप आप मेरे स्तर पे क्यों आ रही है मैडम?
आपको उसी स्तर की समझ में आती है, आपके लेवल पे गिरना पड़ता है।
आप तो आ, नहीं नहीं, जरा head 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 mistress madam को बताइए, ऐसे ना चिल्लाएं। Thank you. आप मेरे स्तर पे क्यों गिर गई? इतने निम्न स्तर का मैं बहस कर रहा था कि मैंने चीन पे कविता सुना दी और आपने इतना बढ़िया कविता क्यों सुना दिया फिर उसी स्तर पे आके?
अरे आप आंसर दीजिए ना, अर्थव्यवस्था पर आंसर दीजिए।
नहीं नहीं, कोई आंसर नहीं।
बेवकूफी की जोकरगिरी क्यों करने आते हैं?
अरे सब आंसर दे रहे हैं, शांति से चिल्लाना बंद करिए पहले।
फिर वही जोकरगिरी, फिर वही जोकरगिरी, फिर वही जोकरगिरी, फिर वही जोकरगिरी।
मैं इतनी देर से सुन रहा था ना आपकी बात, अब सुनिए। जोकर एक ही है पूरे हिंदुस्तान में, याद रखिए। उसका नाम क्या है पता है आपको? जोकर एक ही है, इसलिए फालतू बातें करना बंद करिए और अपने स्तर को ठीक रखिए मैडम।
आपसे बड़ा कोई नहीं है, बोलिए अपनी बात बोलिए।
नहीं मैडम, अपने स्तर को ठीक रखिए, ये स्तरहीन बहस करना बंद करिए। एक तो China के ऊपर कोई जवाब नहीं मिला, और पहले मैं डिमांड करता हूं आज तक के ऊपर, ये कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ताओं ने, कांग्रेस पार्टी के, ये क्या हो रहा है?
ये आप कह रहे हैं, ये तुम कहोगे अब sambit patra,
ये कहां से पकड़ पकड़ के लाते हैं अंजना जी, जिनको बोलने की तमीज नहीं होती है, कहां से लाते हैं?
ये आप कहिएगा, ये आप सिखाइएगा हमें।
प्लीज। एक एक करके अपनी अपनी बारी में बोलिए और नेम कॉलिंग से प्लीज बचिए आप लोग, ठीक है?
बिल्कुल मैं सिखाऊंगा और कौन सिखाएगा? आप लोगों को हम ही सिखाएंगे।
संबित जी, संबित जी,
जिनको तमीज नहीं होती है बीच में बोलते हैं, बिल्कुल।
आप हैं कौन?
फिर मैं
संबित जी,
आप हैं कौन?
बोलूंगा तो बोलेंगे मार दिया। नहीं नहीं,
आप हैं कौन?
सुप्रिया जी प्लीज, Sambit
please please be quiet
GDP का फुल फॉर्म
जी,
madam, नहीं तो मैं बोलूंगा तो
बताइए।
सुप्रिया जी, सुप्रिया जी, हाँ
बोलेंगे कि मार दिया मैंने। आप शांति से सुन लीजिए, क्योंकि आपके समय मैं एक शब्द भी नहीं बोल रहा था।
ऐसे बिल्कुल मत बोलिए किसी के बारे में, एक दिवंगत व्यक्ति के बारे में बिल्कुल ऐसे नहीं बोलेंगे।
फिर मैं बीच में बोलूंगा तो आप बोलेंगे कि हमने मार दिया आपको जान से।
ये एक दिवंगत व्यक्ति के बारे में ये ऐसे बिल्कुल नहीं बोलेंगे, ये बिल्कुल नहीं बोलेंगे ऐसे।
नहीं नहीं, आप ही लोगों ने शुरू किया है ये राजनीति, इसलिए please be quiet and behave yourself.
एक दिवंगत व्यक्ति के बारे में ऐसे बिल्कुल नहीं बोलोगे तुम।
Learn to behave, learn to behave, first learn to behave, first learn to behave, please be well behaved and educated.
नहीं, please, you will not talk about a dead person like that, you will not talk about a departed soul like that.
इस प्रकार से अनएजुकेटेड तरीके से बिहेव करना बंद करिए।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसे बिल्कुल नहीं बोलो। बैठो,
Stop behaving
ठीक है, वापस टॉपिक पे,
तमीज से बात करो, तमीज से
in uncouth manner.
वापस टॉपिक पे,
अनपढ़ की तरह बिहेव करना बंद करिए।
बात करो, तमीज से बात करो, तमीज
टॉपिक पे,
पहले अनपढ़ की तरह बिहेव करना बंद
से बात करो। इस
ठीक है, टॉप टॉपिक पे
करिए।
आदमी से बोलिए तमीज
वापस।
अनपढ़ की तरह बनना,
से बात करे।
वो जवाब दे रहे हैं, जवाब दे रहे हैं, जवाब
बिल्कुल तमीज में रहो आप,
बात करने की तमीज
दे रहे हैं। संबित जी जवाब दीजिए,
आप तमीज में रहो, तमीज में रहो पहले।
इनको बात
संबित जी जवाब दीजिए
इनको
करने की तमीज नहीं
प्लीज,
LAC के बाहर भेजो पहले।
है, इनको
प्लीज।
ये चाइनीज कहां से LAC के अंदर घुस गया?
इनको इनको बात
आप
आप लोग
करने की तमीज नहीं है इस आदमी को।
क्या सोचते हैं?
दोनों सबसे
अरे हिंदुस्तानी है, दम है।
चुप, बिल्कुल चुप, चुप,
आप और LAC के इस पर आएंगी ना तो
राष्ट्रीय
चुप।
धक्का खा के जाएंगी
आंसर दो,
प्रवक्ता हैं आप लोग अपनी अपनी पार्टी
LAC के उस पार, इसलिए
सवाल का आंसर दो।
के, थोड़ा थोड़ा अपनी पार्टी की गरिमा का ध्यान रखिए प्लीज।
सुन लीजिए।
ये देख लीजिए जरा इनको,
संबित जी जवाब दीजिए टॉपिक पे वापस प्लीज। संबित जी,
इनको कौन सी गरिमा का ध्यान है।
तीन मिनट मैंने इनको सुना, ये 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 प्रवक्ता एक सेकंड भी नहीं सुन सकती हैं।
संबित जी,
ये किस प्रकार की बात है?
अब सुन लीजिए। देखिए, पहले मैं आज तक के ऊपर डिमांड करता हूँ। कांग्रेस पार्टी के सांसद, कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ताओं ने जिस प्रकार से 20 शहादत प्राप्त सैनिकों के खिलाफ कहा कि उन्होंने एक भी पीएलए के जवान को नहीं मारा है, मैं तक्षणात अभी इसी शो में जो मैडम बैठी हैं उन मैडम से कांग्रेस की ओर से यह डिमांड करता हूँ कि कांग्रेस माफ़ी मांगे। आप कांग्रेस की ओर से माफ़ी मांगिए। आपने अभी इस शो में कहा है कि एक भी पीएलए का जवान नहीं मारा गया है और उन 20 सैनिकों ने जो हिंदुस्तान के थे, जिनको शहादत मिली, उन्होंने एक भी पीएलए के जवान को नहीं मारा है।
बिल्कुल मैंने ये नहीं कहा है, बिल्कुल मैंने ये नहीं कहा है, झूठ बोलते हैं ये।
तो माफ़ी मांगिए माफ़ी मांगिए। आपने अभी कहा कि वो कब्र झूठी थी, आपने अभी कहा कि एक भी नहीं मरे हैं तो मानिए हुसैन दलवई झूठ बोल रहे थे तो मानिए कांग्रेस पार्टी के बाकी सांसद झूठ बोल रहे थे कि पीएलए के जवान नहीं मरे हैं।
क्यों मांगू? ये कौन आदमी है? ये कौन है भाई? Who is this man? ये कौन है आदमी?
माफ़ी मांगिए मैडम मैडम माफ़ी मांगिए। नहीं नहीं, कांग्रेस की ओर से माफ़ी मांगना पड़ेगा। क्या सोच रखा है आप लोगों ने? रोज शाम को सुबेरे आप बैठ के हिंदुस्तान की आर्मी के खिलाफ, हिंदुस्तान की सरकार के खिलाफ China के बिहेस्ट पे यहाँ षड्यंत्र करेंगे और हम आपको छोड़ देंगे? बिल्कुल नहीं। हम आपको एक्सपोज करेंगे और आपका जो काला इंटेंशन है, काली नीयत है, उस नीयत को भी पूरी तरह से यहाँ साझा करके जाएँगे।
ठीक है।
आप बताइए, हुसैन दलवई ने कहा था कि नहीं?
ये क्या बोल रहे हैं अंजना जी? आप कुछ
एक भी
वो
बोलिएगा?
पीएलए,
कांगजेबा इलाके में
ये विपक्ष को China के साथ
हुसैन दलवई आपके सांसद
जो वॉर मेमोरियल
षड्यंत्र करने की बात करेंगे
ने बोला था कि नहीं?
है उस पर, चूँकि चूँकि उस वॉर
यहाँ पर? क्या बोल रहे हैं ये?
आप बोलिए उस पे।
मेमोरियल पर आपने सवाल पूछा है, उस पर जवाब देना चाहेंगे आप?
हुसैन दलवई ने कहा था एक भी पीएलए का हैवान नहीं मरा है।
रुकिए,
बताइए।
ठीक है, जवाब दे रही है सुप्रिया जी।
आर्थिक व्यवस्था पे नहीं बोल पाएँगे, इधर उधर भागेंगे, बगले झांकेंगे।
मैं आर्थिक व्यवस्था पे भी बोल देता हूँ।
सवाल क्या था देखिए क्या कर रहे हैं ये।
पहले ये माफ़ी मांग ले, पहले ये पीएलए पे माफ़ी मांगे।
खैर इनकी आदत पुरानी है।
पहले इन्होंने 20 जवानों के शहादत का जो मज़ाक उड़ाया है उस पे माफ़ी मांगे, मैं सारे जवाब देता हूँ।
क्यों भाई, किस बात की, किस बात की?
But I want an apology from the Congress party.
मैंने बिल्कुल नहीं कहा, ना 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 ना, बिल्कुल नहीं।
मुझे कांग्रेस पार्टी से माफ़ी चाहिए। तो फिर आप बोलिए, तो आप बोलिए कि हमारे जवानों ने पीएलए के सैनिकों को मारा है।
Who are you? Who the hell are you? Who the hell are you?
आप बोलिए, आप who the hell am I?
Anjana ji,
Who the hell am I? Don't you know madam?
या who the hell are you?
Madam soon लीजिए, आप आज यहाँ accept, I am an Indian ma'am, not a Chinese like you ma'am.
या who are you? Who are you? Who the hell are you to ask me to do anything?
I am an Indian, I am an Indian ma'am, I am an Indian, not a Italian.
आप हैं कौन? So am I, a staunch Indian more than you, a bigger patriot than you can ever be.
I am not an I am not an Italian ma'am, I am not an Italian. मैं कोई एंटोनियो माइनो नहीं हूँ, ना राउ विंशी हूँ मैं, मैं Sambit Patra Indian हूँ।
Don't you dare go there, Sambit Patra. No, no, no.
Don't you dare, I am an Indian.
अच्छा, अब मैं बोलूंगी जरूर।
ठीक है, ठीक है, आपने एक सवाल पूछा है, संबित जी उसका जवाब दे रही है वो, सुप्रिया जी जवाब दे रही है वो।
Who the hell are you? Look at their arrogance, look at, नहीं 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 अंजना जी, अंजना जी मैंने एक सवाल पूछा है, ये पहले बोले कि पीएलए के पीएलए के हैवान मरे थे या नहीं मरे थे, हाँ या ना में जवाब दें।
हाँ ठीक है, वो उसका जवाब दे रही है।
और अगर मरे थे तो हुसैन दलवाई ने झूठ बोला था या सच बोला था?
अरे उनको जवाब देने दीजिए ना सर, जवाब के जवाब के नियम आप तय नहीं करेंगे ना, उनको बोलने दीजिए।
बोलिए।
ठीक है, इसका जवाब दीजिए सुप्रिया जी।
नहीं नहीं, मैंने पूछ लिया, अब जवाब दें।
चूँकि आपने कांगजेबा वॉर मेमोरियल को लेकर जो कब्रगाह है उस पर सवाल खड़े किए थे, 2019 में वहाँ पर 108 कब्रगाहें थी, उसके बाद से ये जो इजाफा हुआ है उसी की वजह से ये तस्वीरें सामने रखी गई हैं चैनल की तरफ से, उस पर आपने सवाल खड़े किया था, उसी पर वो कह रहे हैं कि फिर आप कह दीजिए कि हमारे सैनिकों ने पीएलए के जो सैनिक हैं उनको नहीं मारा था।
मैं आज तक की मॉडरेटेड बहस में पार्ट लेने आई हूँ, मैं sambit patra की मॉडरेटेड बहस का कोई जवाब नहीं दूँगी। जब आप मुझसे सवाल पूछेगा मैं सारे सवालों का जवाब दूँगी, लेकिन
आपके सवालों का जवाब मैं उनसे लेती हूँ, इसीलिए उनके सवाल का भी जवाब देखिए debate में मैडम दोनों तरफ से बातचीत होती है ना, चूँकि उन्होंने एक इशू उठाया इसलिए मैं सवाल पूछा।
बिल्कुल अर्थव्यवस्था पे सवाल पूछा था, बिल्कुल
अर्थव्यवस्था पर लौटेंगे, आप चिंता मत कीजिए, घेरेंगे अभी संबित जी को आप, लेकिन इस पर इस पर इस पर क्लैरिटी दे दीजिए।
हाँ, अर्थव्यवस्था पर सवाल पूछे गया वो नहीं बताएँगे। मैं एक चीज, मैं कुछ भी कहने से पहले, मैं कुछ भी कहने से पहले अंजना जी आज एक बात कहना चाहती हूँ,
नहीं, पहले आप जवानों पे जवाब दीजिए ना।
हम्म।
एक मिनट आप चुप रहिए तो दूँगी ना। मैं कुछ भी कहने से
सुप्रिया जी, सुप्रिया जी,
मैं क्यों चुप रहूँ?
पहले एक बात कहूँगी कि जिस वॉर मेमोरियल की आप बात कर रही हैं, कुछ आर्मी जनरल पनाग ने उसका खंडन किया है ट्विटर पे और उन्होंने कहा है कि ये 2011 की फोटो, मैंने उसका जिक्र किया।
शांति से बोल रहा हूँ।
मैंने आर्मी पर कोई भी सवाल नहीं खड़ा किया। मैंने बहस शुरू होने से पहले कहा था कि आर्मी जो पराक्रम दिखा रही है उसके आगे हम सब नतमस्तक है। तो इस तरह की बात है कि हम बैठ के यहाँ पे चीनी के साथ षड्यंत्र कर रहे हैं, ये बोलेंगे भाजपा वाले विपक्ष को, पहली चीज। और दूसरी चीज आज मैं जरूर बोलना चाहती हूँ, 20 सेकंड का टाइम लेकर अंजना जी, जो हिंदुओं की बात करते हैं और हिंदुस्तानी संस्कृति की बात करते हैं, वो ये भूल जाते हैं कि जब आपकी शादी होती है, एक औरत की डोली घर आती है और अर्थी वहाँ से जाती है। जब आपकी शादी होती है और आप अपने पति का नाम ले लेते हैं, उसको बार-बार चढ़ाना और उसका मेडन बार-बार नाम लेना, ये हिंदुस्तान संस्कृति के खिलाफ है। ये बात sambit patra जैसे लोगों को समझ लेनी चाहिए।
अरे मेडन नाम में संस्कृति खराब हो गई।
आप देश की संस्कृति और हमारे धर्म की अवहेलना करते हैं ये कह कहकर, ये बोल रही हूं मैं।
नहीं नहीं अंजना जी आप मुझे आना पड़ेगा। अंजना जी आप मुझे आना पड़ेगा।
संबित जी,
अंजना जी, अंजना जी मैंने बहुत एक सिंपल क्वेश्चन पूछा था और मुझे लगता है कोई चिल्लाने की आवश्यकता नहीं है। यह सवाल मैंने इसलिए पूछा था क्योंकि लाखों करोड़ों हिंदुस्तानियों के ये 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 दिल का विषय है। देखिए, कांग्रेस पार्टी ने डे वन में कहा कि एक भी पीएलए के जवान को हिंदुस्तान के हमारे आर्मी ने नहीं मारा था। हुसैन दलवाई और अनेकों लोगों का यह ऑन रिकॉर्ड बयान है।
किसने कहा था ये? किसने कहा था? एक आदमी का नाम लीजिए।
आज के debate में हुस, हुस, हुसैन दलवाई बता तो रहा हूं, सुनिए। और दूसरा, आप अभी आप ही के debate में जब मैंने कब्र के विषय में कहा तो यहां मैडम ने कहा कि नहीं ये कब्र तो झूठी है, ये तो ये ये कब्र तो पुरानी कब्रें हैं जिसको कि आप लोगों ने सब दिखाया है। अब ये बोल रही है कोई जनरल पनाग ने बोला था, हम तो बोल ही नहीं रहे हैं। तो मैं एक चीज जानना चाहता हूं, कांग्रेस पार्टी क्या मानती है कि China के जो पीएलए के हैवान हैं उनकी मृत्यु हुई थी या नहीं? हमारे 20 जवानों ने लगभग 100 हैवानों को मारा था या नहीं मारा था, हां या नहीं, इतना तो बता दे। करोड़ों हिंदुस्तानी इस शो को देख रहे हैं। पहले let the Congress stand be clear. मैं जानना चाहता हूं कांग्रेस LAC के इस पार खड़ी है या कांग्रेस LAC के उस पार खड़ी है। हो जाए, इसका उत्तर दे दिया जाए।
मैं ये जानना चाहती हूं, मैं ये जानना चाहती हूं कि सेना पराक्रम दिखा रही है, भाजपा की सरकार क्या कर रही है?
सुप्रिया जी,
नहीं, अरे इतना सिंपल, अच्छा अरे इतना सिंपल सवाल है कि पीएलए के जवान, पीएल, पीएलए के हैवान मरे हैं या नहीं मरे हैं, वो अभी तक नहीं बता पा रही है।
एनडीए के मंत्री कहते हैं मेरे पास शब्द ही नहीं है बयां करने के लिए, चीन क्यों रुका हुआ है? मैं ये जानना चाहती हूं कि एक विज्ञप्ति लगती है डिफेंस मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे, क्यों हटा ली जाती है? बताएँ ये बात, क्यों नहीं? आज हमारी, आज हमारी सेना पूछ रही है कि हम तो चलिए खड़े हैं डट कर, सरकार क्या कर रही है?
अंजना जी, अंजना जी, ये ये नाइंसाफी है, ये ये नाइंसाफी है,
आज हमारी सेना ये
ये
वो कह रही है सेना
पूछ रही है सवाल।
नाइंसाफी, ये
के शौर्य पर उन्हें पूरा
आज हमारे वीर
ये
भरोसा है, आप वहीं पर घेरना चाह रहे हैं।
सैनिक ये सवाल पूछ रहे हैं कि हम तो खड़े हैं।
तो मतलब मत, नहीं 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 इन्होंने तो कहा था कि पीएलए के जब पीएलए के जो हैवान है वो मरे ही नहीं थे।
हाँ।
ये पहले इसको रिट्रैक्ट तो कर ले। मैंने आज माफ़ी मांगने को कहा है कांग्रेस पार्टी को, क्योंकि
मैंने बिल्कुल नहीं कहा था, आप मेरे मुँह में अपने शब्द मत डालिए। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं मांगूँगी।
मैं क्यों डालूँगा आपके मुँह में अपने शब्द? हुसैन दलवई के मुँह में मैंने थोड़े शब्द डाले थे।
आपसे कौन आपसे आपसे कहने से क्यों मांगूँगी? आप कौन है भाई?
ना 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 ना, मैं क्यों आपके मुँह में अपने शब्द डालूँगा? आपके मुँह से ही निकला था कि ये कब्र झूठे हैं और ये कब्र इसके पीछे साजिश है।
भाई एमओडी की विज्ञप्ति दिखा दीजिए ना। मेरा तो एक मानना है, एमओडी की विज्ञप्ति दिखाइए आप चीज़ों पर।
और हुसैन दलवाई की वो बाइट दिखा दीजिए। ट्विटर ट्विटर बंधु ट्विटर बंधु, जरा हुसैन दलवाई का वो बाइट दिखा देना। सब लोग जरा मेरी बहन को टैग करके वो भेज देना। हुसैन दलवाई ने जो बाइट दिया था कांग्रेस पार्टी की ओर से भेज देना मेरी बहन को।
अरे पर
दूसरी बात है, आप देखिए, आप तो इंडिपेंडेंट है।
अरे भैया, ऐसे भाई से भगवान बचाए। ना भाई, ना ना ना।
आ, नहीं नहीं भगवान बचाए ही।
अंजना जी
आपको तो राहुल जैसा भाई ही चाहिए, हम जैसे समझदार भाई आपको नहीं चाहिए, मुझे पता है भैया।
अंजना जी।
आप सुन लीजिए मैडम, मैं तो सिंपल सा सवाल पूछ रहा हूँ।
हाँ बिल्कुल, आपसे तो भगवान बचाए। बिल्कुल बिल्कुल, भैया, आपसे भगवान बचाए।
नहीं बिल्कुल आप बच के ही रहिए, बिल्कुल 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 बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बच के रहिए।
जो एक दिवंगत आदमी के को भी इस debate में ला सकता है।
हे मुरलीधर, इनको तो बचाओ। नहीं नहीं, आप बच, हे मुरलीधर, इनको बचाओ मुरलीधर।
बिल्कुल।
हाँ देखिए मैडम, ऐसा है, मैंने बहुत सिंपल सवाल पूछा और ये मैंने इसलिए पूछा क्योंकि ये इमोशन का विषय है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
आप लोगों ने, कांग्रेस पार्टी ने, आपके सांसद ने कहा है कि एक भी पीएलए के हैवान को मौत के घाट नहीं उतारा इंडिया।
अंजना जी, ये debate क्या, ये कंडक्ट कर रहे हैं, आप करिएगा।
आप हाँ या ना में बता दीजिए। ये, ये debate बहुत महत्वपूर्ण है। ये आपने सुनिए सुनिए, मैं बता रहा हूं क्यों ये महत्वपूर्ण है।
ठीक है, अब आप
आपने कहा आर्मी पर
हाँ बिल्कुल।
सवाल रिपीट कर रहे हैं संबित जी, आप एक ही सवाल रिपीट कर रहे हैं।
तो विश्वास करते हैं, मगर आपने नहीं नहीं, मैं मैं इसको मैं कंक्लूड कर रहा हूं, मैं कंक्लूड कर रहा हूं, कंक्लूड कर मैं कंक्लूड कंक्लूड कर कंक्लूड कर रहा हूं।
माइनस चौबीस परसेंट जीडीपी है, उसका आंसर दीजिए। माइनस चौबीस परसेंट जीडीपी का आज आंसर देंगे कि नहीं देंगे,
हम्म,
एक सेकेंड, एक सेकेंड।
या वक्त खत्म कर देंगे?
अच्छा, ये आप China से आप ये China के विषय
पूछिए इनसे, जीडीपी का फुल फॉर्म बताएँ।
अभी बहुत टाइम है, अभी दस मिनट टाइम है।
से भाग के आ जा रहे हैं।
हाँ,
जैसे ही धरे गए, जै, जैसे ही जै, नहीं नहीं, जैसे ही धरे गए,
अंजना जी कह रही थी ना,
यही वो भी कहते हैं ना
जैसे ही पकड़े गए, तो बोला China पे debate मत
अंजना जी ने आपसे
संबित
करिए।
सवाल पूछा था, आप भूल गए।
जी, यही सुप्रिया जी भी कहती हैं कि जैसे आप China पे जैसे आप अर्थव्यवस्था पर घिरते हैं, आप चीन और सेना के शौर्य पे चले जाते हैं, यही वो भी कहती हैं।
जैसे जैसे अरे मैं तो ना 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 मैं ना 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 मैं मैं अंजना जी, मैं अंजना जी, मैं यहां पर 10 बजे रात तक बैठने को तैयार हूं। आप अर्थव्यवस्था पे पूछ लीजिए, मगर debate China पे हो रहा है, आपने अर्थव्यवस्था पे पूछा है, मैं कहीं नहीं जाऊंगा। किंतु कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं देश की संप्रभुता को लेकर। ये वही कांग्रेस पार्टी है ना जिसने सरेंडर मोदी कहा था, ये वही कांग्रेस पार्टी है ना जिसके राहुल गांधी ने कहा था मोदी छुपे हुए हैं और मोदी डरे हुए हैं। आज इनको उत्तर देना हुआ होगा। काला टॉप जिसके विषय में आपने जिक्र किया, उस पर अगर हिंदुस्तान का कब्जा है तो इनकी काली नीयत क्या कहती है? ये क्यों रो रहे हैं? हमारी सेना, सेना को खुला हाथ दो, सेना को खुला हाथ दो, सेना के पीछे सही नीयत होना चाहिए, यही तो नेतृत्व का काम होता है। आज नेतृत्व ने सही नीयत ही नहीं, सही नियति तक पहुंचाने का काम किया है। सेना अपने आप काम नहीं करती है, सेना का शौर्य होता है, एक पॉलिटिकल विल होता है, दोनों मिलकर ही देश को आगे बढ़ाते हैं। वरना सेना में तो शौर्य बासठ में भी था, 1962 में भी था, मगर चच्चा में चच्चा में इंटेंशन नहीं था, चच्चा जान ने छोड़ दिया, जवाहरलाल नेहरू चच्चा जान ने छोड़ दिया।
सुप्रिया जी ठीक है, ठीक है, सुप्रिया जी जवाब देंगे।
क्या हुआ हिंदुस्तान का हश्र?
बिल्कुल।
सेना का तो शौर्य पहले भी था, मगर सर्जिकल स्ट्राइक पहले क्यों नहीं हुआ था?
अच्छा हो रहा,
सर्जिकल स्ट्राइक पहली बार क्यों हुआ? सेना में तो शौर्य पहले भी था, मगर एयर स्ट्राइक क्यों नहीं हुआ? 26/11 के बाद जब एयर हमारे एयरफोर्स ने कहा कि हम पाकिस्तान पे धावा बोलेंगे, तो उस समय कहां चला गया था?
ठीक है, हाँ ठीक है, जवाब दे रही है सुप्रिया जी, जवाब दे रही है संबित जी।
इनकी राजनीतिक इच्छा शक्ति कहां चली गई थी?
सुप्रिया जी, सुप्रिया जी,
उस समय वो सो गए थे। तो ये फर्क है मोदी जी के लाल आंख में और राहुल गांधी के भीगी हुई आंखों में, ये
मैं
सुप्रिया जी, सुप्रिया जी जवाब दे रही,
फर्क है।
चलिए, किसी गरीब को देख के आंख किसी की भीग जाए तो उसको बहुत बड़ा दीन बंधु भी कहते हैं, ये समझ लीजिएगा। हिंदू संस्कृति की बात करते हैं ना, आप सुन लीजिए मेरी बात।
गरीब, China गरीब है नहीं, China गरीब है, उसको देखकर राहुल जी की आंखें भीग गई।
बहुत चीन पे बहस करना चाहते हैं, चलिए कर ली जाए।
सुप्रिया जी बोल ले पहले, संबित जी, सुप्रिया जी
बहुत चीन के, चीन पर बहस करना चाहते हैं, आज चीन पर बहस हो जाए।
हाँ बोल लीजिए,
आज द हिंदू की फ्रंट पेज स्टोरी है कि 1000 स्क्वायर किलोमीटर की जमीन चीन के कंट्रोल और कब्जे में है और उन्होंने पूरा विवरण दिया है कि 900 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो डेप्सैंग एरिया में है, गलवान वैली में 20 स्क्वायर किलोमीटर है, पैंगोंग में है, उन्होंने बोला है 8 किलोमीटर पूरा अंदर तक आ गए। सरकार ने अभी तक इस रिपोर्ट का ना तुष्टि की है ना खंडन किया है। अगर यह गलत रिपोर्ट है तो खंडन करिए और अगर सही है तो देश को सच कौन बताएगा?
ठीक है, बहुत वाजिब सवाल।
एमईए के मंत्री कहते हैं मेरे पास शब्द नहीं है कि चीन ऐसा क्यों कर रहा है।
चलिए मैं उत्तर देता
एक मिनट, डिफेंस मिनिस्टर कहते हैं कि मुझे पता नहीं कि वो जाएंगे कि नहीं जाएंगे।
हाँ
प्रधानमंत्री 20 लोगों की शहादत के बाद भी नाम लेने से कतरा रहे हैं। अरे भाई, गुपचुप तो आपने भी झूले झेल, झेले, झूले थे, आपने भी तो 18 बार मीटिंग करी थी, आत्मीयता थी, क्यों कूटनीति आपकी फेल हो रही है?
हूं। अच्छा
बताइए चीन पर यह बात, क्यों 1000 स्क्वायर किलोमीटर की हमारी जमीन आज चीन के कब्जे में है?
चलिए चलिए
इसका जवाब कौन देगा, बताएं ये बात। और अगर नहीं, अगर ये गलत है तो इसका खंडन करें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, उन्होंने अभी तक खंडन नहीं किया है।
मैं देता हूं ना, अभी देते हैं जवाब। चलिए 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 ठीक ठीक।
संबित जी, हजार स्क्वायर किलोमीटर पर स्पेसिफिक सवाल और स्पेसिफिक जवाब दीजिएगा सर, क्योंकि ये जिस इंटरनेट के आप काफी शौकीन हैं और सोशल मीडिया के, उस पर ये स्टोरी काफी लोगों तक पहुंच रही है।
देखिए अंजना जी, कल अंजना जी कल याद हो,
जी
स्टोरी और हकीकत में बहुत फर्क होता है अंजना जी। मैं तो पूछना चाहता हूं कांग्रेस पार्टी को, कांग्रेस पार्टी एक रिपोर्टर पर विश्वास करते हैं या फिर वो है देश के प्रधानमंत्री, देश के डिफेंस मिनिस्टर और देश के आर्मी पर विश्वास करते हैं। कल एमओडी ने एक स्टेटमेंट जारी किया। कल एमओडी ने स्टेटमेंट जारी करके क्या कहा है? उस स्टेटमेंट में कहा है कि 29 और 30 अगस्त के मध्यरात्रि के आसपास एक झड़प हुई। वो बैड इंटेंशन, China के बैड इंटेंशन के कारण हुआ। China ने वायलेट किया, China ने प्रोवोक किया, किंतु शांतिप्रिय हिंदुस्तान और हिंदुस्तान की आर्मी ने यह प्रियम्प्ट कर लिया। पहले से ही हम जान गए कि यह होने वाला है और समय रहते हमने देश की संप्रभुता और अखंडता को बरकरार रखा। हमने मतलब आर्मी ने और सरकार ने, सबको इन्हें मिलकर देश के संप्रभुता को बरकरार रखा। तो आप बताइए, इस स्टेटमेंट पर तो इनको विश्वास नहीं है। इनको जब डी डीजीएमओ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं कि आज हमने सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया, उस समय तो उनको सबूत चाहिए होता है और राहुल गांधी कहते हैं नहीं, ये सर्जिकल स्ट्राइक नहीं, ये फर्जिकल स्ट्राइक है। एक आर्टिकल कहीं छप गया तो उस पर इनको बिल्कुल नाज है कि वो आर्टिकल का जवाब दो। China में आज 10 आर्टिकल मैं दिखा दूंगा जिसमें आज लिखा हुआ है कि 4 किलोमीटर तक हिंदुस्तान घुस गया है China में। आज तो India में कई आर्टिकल छपे हैं कि 4 किलोमीटर तक हिंदुस्तान घुस गए हैं, तो इनको वो आर्टिकल दिखता नहीं है। क्यों?
क्यों हिंदुस्तान की हार वाले आर्टिकल को लेकर ये अपने गले में टांग लेते हैं, हिंदुस्तान की जीत वाले आर्टिकल ये देखते नहीं हैं? तभी तो मैं कहता हूं 2008 में मां बेटे जाकर ईमान गिरवी रख के आए हैं China में, ईमान गिरवी रख के आए हैं।
ठीक है, जवाब लेते हैं। चीन का ग्लोबल टाइम्स भी सुप्रिया जी दावा कर रहा है कि भारतीय सेना उधर चली गई है।
यूं ही नहीं होता है, यूं ही नहीं होता है ये सब कुछ।
अब ऐसे में तो दोनों तरफ से इस तरह के सवाल उठ रहे हैं, तो उस पर भरोसा क्यों नहीं?
मैं मैं एक सेकंड अंजना जी एक एक और सेकंड, अंजना जी एक और सेकंड लूंगा जरा अनुमति से आपकी, क्योंकि उन्होंने बार बार कहा कि प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री ने चीन का नाम भी नहीं लिया।
जल्दी से, जल्दी से।
अभी आपके रिपोर्ट में 15 अगस्त के प्रधानमंत्री के भाषण को आप चला रही थी। प्रधानमंत्री ने कहा विस्तारवादी ताकतें, प्रधानमंत्री ने कहा 20 हमारे शहादत को पाने वाले ऐसे वीर सैनिकों को, प्रधानमंत्री ने LAC से एलओसी तक का जिक्र किया, फिर भी इनको समझ में नहीं आता है। तो मुझे लगता है पहले इनको स्कूल अटेंड करना चाहिए, बाद में debate अटेंड करना चाहिए।
ठीक है सुप्रिया जी, इस पर जवाब। और साथ ही पीएम का वहां पर जाना भी एक संकेत था और इस संकेत को पूरा देश समझ रहा था। सुप्रिया जी, और ग्लोबल टाइम्स भी क्लेम कर रहा है कि चीन में भारतीय सेना घुस गई है।
स्कूल तो जब चलेंगे तो अटेंड कर लेंगे, आपको भी लेती चलूंगी अपने साथ। हाँ, स्कूल जब शुरू होंगे तो आपको भी ले चलूंगी अपने साथ थोड़ी गरिमा सीखने के लिए।
नहीं नहीं नहीं, मैं तो राहुल जी को, आप तो ना ना, आप तो हेडमिस्ट्रेस है स्कूल की मैडम, मैं तो राहुल जी को बोल रहा था स्कूल भेजने के लिए।
खैर, मुझे सिर्फ इतना कहना है अंजना जी। हम्म, अच्छा चलो, अब हेडमिस्ट्रेस की बात सुन के थोड़ा चुप हो जाओ बच्चे। जो हेडमिस्ट्रेस बुला रहे हैं तो ऐसी बातें सुनने को मिलेंगी।
बोलिए, बोलो बोलो हेडमिस्ट्रेस मैडम, बोलो।
खैर अंजना जी, अभी चार घंटे पहले चीन ने, अभी चार घंटे पहले चीन ने साउथ बैंक pangong lake के बारे में एक स्टेटमेंट इशू किया है।
नहीं नहीं, बोलो हेडमिस्ट्रेस मैडम, बोलो।
इनफैक्ट पांच छह घंटे हो गए अब उसको। उन्होंने कहा है कि we blatantly provoked and cross cause tension. ये बिल्कुल गलत बात है। चीन हमेशा झूठ बोलता है भारत को लेकर, और चीन ने निरंतर हमारे पेशेंस का परीक्षा लिया है, हमारी जो जितनी भी हमने संयम दिखाया उसकी परीक्षा ली है। मेरा यह मानना है कि अगर यह सरकार वाकई में चाहती है कि मोराल ऊंचा रहे और वाकई में बात करना चाहती है, इसका खंडन क्यों नहीं कर रही है? आप उन सैनिकों के बारे में सोचिए। मैंने 1000 स्क्वायर किलोमीटर की बात करी, उसका कोई जवाब नहीं है। देखिए, सेना के शौर्य के आगे तो ना दल, ना पार्टी, ना प्रधानमंत्री, ना विपक्ष, कोई नहीं होता है। सेना सर्वोपरि है, हमारा शौर्य और उनका पराक्रम सर्वोपरि है, ये सुन लीजिए। लेकिन जब चीन हमारे बारे में ऐसी गलत बात करता है तो क्यों नहीं उसका खंडन किया जाता है? क्यों नहीं एमईए या एमओडी उस पर बयान देते हैं? एमओडी और एमओई बयान दे रहे हैं, हमारे पास शब्द ही नहीं है बताने के लिए कि चीन की सेना ने क्यों फोर्टिफिकेशन किया है।
चलिए
हमारे पास शब्द ही नहीं है बताने के लिए कि नॉर्थ से तो चीन की सेना जा नहीं रही थी, अब साउथ में भी घुसपैठ करने की तैयारी कर रहे हैं। हमारे पास शब्द ही नहीं है ये बताने के लिए कि भाई चीन ने इस तरह का माहौल क्यों बनाया है, क्यों चार महीने से कूटनीति जबरदस्त विफल हो रही है। और आप कहते हैं रिपोर्टर की बात मानी जाती है। भाई आपने तो अपने हर आंसर में रिपोर्टर और रिपोर्टर को कोट किया, तो चित भी मेरी और पट भी मेरी,
अंजना जी
sambit जी, sambit जी देखिए, प्रधानमंत्री
ऐसा नहीं होता है। या तो रिपोर्टर को माना जाएगा या सारा मीडिया बेकार है, ये बताइए आप।
प्रधानमंत्री और चीन के राष्ट्रपति के स्तर पर कई मुलाकातें हुई हैं।
चलिए, मैं जवाब देता हूं, मैं जवाब देता
जो एक वक्त पर उम्मीद जगी थी कि रिश्ते बहुत अच्छे होंगे, वो नहीं हुआ है। परिस्थिति नाजुक बनी हुई है, वो पीछे हटने को तैयार नहीं है।
मैं जवाब एक एक का देता हूँ।
अब इसका रास्ता कांग्रेस वर्किंग कमेटी के चुनाव से नहीं आने वाला है सर।
मैं ना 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 ना, उनको तो उनको तो मैं इंपॉर्टेंस दे ही नहीं रहा हूँ, मैं विषय पे आता हूँ। पहले तो अभी यहाँ पे कहा गया कि हज़ार स्क्वायर किलोमीटर पर कब्जा हो गया है। फिर मैडम कह रही हैं कि हम तो आर्मी पे पूरा विश्वास करते हैं। हज़ार स्क्वायर किलोमीटर पे कब्जा कैसे हो गया? मतलब आर्मी पीछे हट गई और कब्जा दे दिया तो आर्मी कैसे अच्छी हो गई? मैं तो बोलता हूँ हमारी आर्मी एक इंच ज़मीन नहीं दे सकती है। हज़ार स्क्वायर किलोमीटर तो छोड़िए। आपने कहा हज़ार स्क्वायर किलोमीटर हमारी आर्मी ने दे दिया, सरेंडर कर दिया, सवाल ही नहीं उठता है। मैं खंडन करता हूँ इस विषय का, नंबर एक। नंबर दो, आपने कहा साउथ में भी यहाँ पर तैनाती है पैंगोंग सो लेक के साउथ में हथियाने के लिए। अरे यहाँ पर तो आप रिपोर्ट देखिए, साउथ में तो हम काला टॉप तक पहुँच गए हैं, साउथ में तो हम आगे बढ़ गए हैं, हम बिल्कुल सही जगह पे साउथ में हैं। आप यहाँ पर किस प्रकार से झूठी बातें फैला रही हैं?
काला टॉप पे हमेशा से थे भाई, ब्लैक टॉप पर हमेशा से थे।
और और दूसरी बात दूसरी बात ए, ए, एक ए, आप जरा ये सुनाइए, ये देखिए एएनआई की बाइट सुना रहा हूँ हुसैन दलवाई जी की,
बहुत अच्छी बात है, बहुत देर से हो रही है लेकिन दुरुस्त है। मीटिंग लेना चाहिए था पहले ही।
अंजना जी
ये सुनिए हुसैन दलवाई जी की, क्लोजअप करिए।
क्या है, घुसखोरी कितनी हो गई है, क्या हो है, उसकी मालूमात पूरी तरह से मिलना बहुत ज़रूरी है।
एक पुरानी बाइट निकाल के संबित जी।
देश को इसमें विश्वास में लेना बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन एक बात ऐसे है कि हम बहुत, उन्होंने घुसपैठ बहुत किए, बड़े
आर्थिक समस्या पे भी कुछ बोलने वाले थे ना, भूल गए क्या? अरे आर्थिक समस्या पर भी बोल दीजिए, अर्थशास्त्री हैं आप तो, और आप ही जैसे अर्थशास्त्रियों के चलते 24 परसेंट
क्यों क्यों? रुकिए रुकिए, कहाँ भाग रही हैं? अरे हेडमिस्ट्रेस मैडम स्कूल छोड़ के मत भागिए, रुकिए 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 रुकिए, सुनिए सुनिए
जवान मारे गए और बिना
संकुचन हो गया है।
सुनिए सुनिए मैडम, भागिए
शस्त्र,
मैं कहीं नहीं भागने वाली,
मत भागिए मत, रुकिए,
बिना शस्त्र गए थे पाकिस्तान, वो चीन के
बैठिए दस बजे तक यहाँ पर करते हैं debate.
सुनिए सुनिए,
भी बिना शस्त्र आए थे ऐसा बोला जाता है, लेकिन वो आए, वो लाठी
भाग नहीं रही हूँ, debate करने के लिए बैठी हूँ, तथ्यों पर
देखिए देखिए,
लेके
करिए debate, करिए अर्थव्यवस्था पर बात।
सुनिए सुनिए, हुसैन दलवाई क्या बोल रहे हैं मैडम, भागिए मत भागिए मत।
और लोखंड
24 परसेंट संकुचन आपके जैसे लोगों से हो रहा है, 24 परसेंट संकुचन आपके जैसे लोगों से हो रहा है।
ये हुसैन दलवाई बोल रहे हैं कि एक भी पीएलए का, एक भी पीएलए का जवान मारा नहीं गया। आप बताइए, एक भी पीएलए का जवान मारा नहीं गया, कौन माफी मांगेगा इसका? कौन माफी मांगेगा इसके लिए? कौन माफी मांगेगा आप बताइए मैडम? कांग्रेस को माफी मांगनी पड़ेगी कि नहीं? ये खबर झूठी है या सच्ची है ये बताएगा कि
अंजना जी,
सुप्रिया जी, सुप्रिया जी,
नहीं कोई, या यूँ ही आप debate करके चली जाएँगी?
अंजना जी,
सुप्रिया जी, एक सवाल ये हमेशा बनता है।
अंजना जी, मैं तो सिर्फ आईना दिखा देती हूँ थोड़ा सा संबित जी को।
सुप्रिया जी आप इस पे जवाब दीजिए दीजिएगा, लेकिन इसमें एक सवाल मैं जोड़ना चाहती हूँ कि ऐसे वक्त पर जब जब हम ये कहते हैं कि उनके सैनिक नहीं मरे, जब हम ये कहते हैं कि हमारी जमीन चली गई उधर, तो ऐसे नाजुक घड़ी पर सेना का उससे मनोबल प्रभावित हो सकता है।
हाँ,
क्या इससे विपक्ष को बचना नहीं चाहिए?
मैं आपको बताती हूँ सेना का मनोबल किससे प्रभावित हो रहा है, और मेरे परिवार में लोग सेना में सर्व कर चुके हैं, एक्टिवली इन्वॉल्व है अभी सेना में, अभी भी सेना में। वो ये कहते हैं कि जब उन वेदर कंडीशंस में सेना डट कर लड़ने को खड़ी है और कूटनीति इतनी विफल हो जाती है, वो मनोबल तोड़ता है। उनको लगता है कि चीन तो बरगला रहा है, चीन तो बेवकूफ बना रहा है, हमारे लोगों को बिठाकर पांच पांच राउंड करा रहा है, ऑनबॉय लेवल की टॉक हो रही है, डोभाल जी मिल रहे हैं, वांगली मिल रहे हैं, एमईए की टॉक हो रही है, और उसके बाद जो सेना का सैनिक है उसके पास कोई चारा नहीं है, वो तो रक्षा के लिए खड़ा ही है। सैनिक ये कहता है, और ये मैं बना के नहीं बोल रही हूं, हमारे परिवार के लोग सेना में, उनसे बात करके आपको बता रही हूं, वो परेशान होते हैं। मैं एक बात और बताना चाहती हूं, क्योंकि संबित जी को अच्छा लगता है लोगों को कोट करना, सिर्फ विपक्ष ये सवाल नहीं पूछ रहा है, सुब्रमण्यम स्वामी इन्हीं के एमपी हैं और उनका कहना है it is sad that the government does not realise that Chinese have made a decision about India, we must make a decision about China, get tough and not sit at a table.
ये आपके परिवार के लोग तो बहुत गलत गलत बातें बता रहे हैं। चलिए
After sitting with Xi Jinping 18 times in 5 years, Chinese could not care less for Indian leaders.
ठीक,
आपकी क्या आत्मीयता थी, आपकी क्या केमिस्ट्री थी? China आपको इस तरह से बदतर ट्रीट कर रहा है, वो निकलने से मना कर रहा है, ये कौन सी केमिस्ट्री थी आपकी?
चलिए
सेना पर कोई सवाल नहीं है, सवाल है कूटनीति पर, सवाल है सरकार की विफलताओं पर।
अंजना जी अब मैं जवाब दे दूं।
और सरकार एक से एक और सवाल है, अर्थव्यवस्था का संकुचन पात्रा जी जैसे अर्थशास्त्रियों के कारण ही हुआ है, क्योंकि सवाल का जवाब अर्थशास्त्र पे
चलिए
कूटनीति में विफलता,
वो कभी नहीं देंगे,
चलिए चलिए,
अर्थव्यवस्था में विफलता, दोनों पर एक एक जवाब जल्दी से, ब्रेक का टाइम हो रहा है।
आर्थिक मुद्दे पर कभी बहस नहीं करेंगे, क्योंकि कहने के लिए
कूटनीति में विफलता, अर्थव्यवस्था में विफलता, दोनों का जवाब दीजिए।
हाँ देखिए, पहले पहले तो पहले तो इन्होंने कहा कि इनके परिवार के लोग आके सरकार के खिलाफ बोलते हैं, वो परिवार के लोग जो आर्मी में है तो कहीं ना कहीं इनके परिवार के लोग तो गैर सरकारी काम कर रहे हैं, ये खराब खराब काम कर रहे हैं, ये अलाउड नहीं है। सेना के लोग आके सिविलियंस को बता नहीं सकते हैं बहुत सारी चीजें।
आप किसी भी, आप सैनिक पे सवाल उठा रहे हैं, आप एक सैनिक पे सवाल उठा रहे हैं, ये जरूरत मत करिएगा।
वो ना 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 ना, आप, आप, आ, आपके परिवार पे सवाल उठा रहा हूं, आपके परिवार के लोग बहुत गलत काम कर रहे हैं जो ये सब ये सब क्लासिफाइड चीजें आके आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं।
Do not raise a question on uniform, do not raise a question on uniform, don't you dare.
आप बिल, बिल्कुल बिल्कुल आप don't you dare, how dare your, नहीं आपके परिवार के लोग आर्मी के सीक्रेट्स लाके आपसे शेयर कर रहे
आप यूनिफॉर्म में बंदे के ऊपर सवाल मत उठाइए, बिल्कुल नहीं, ये गलत काम मत करिए।
कूटनीति की
हैं,
No, how dare
विफलता,
how dare they
you,
अर्थव्यवस्था की विफलता,
do that? ये आर्मी के सीक्रेट्स आपके साथ शेयर कैसे कर रहे हैं?
how dare you, how dare you.
कूटनीति, अर्थव्यवस्था। LAC पर पिटाई, चीन मांगे दुहाई। जी हां, इसी पर आप देख रहे थे हल्ला बोल में चर्चा, क्योंकि यथास्थिति बनाए रखने में भारतीय सेना कामयाब रही है। चीन की सभी नापाक साजिशें नाकाम करने में सफलता हासिल हुई है, लेकिन इस बीच तनाव अभी भी सरहद पर है। देखते रहिए आज तक।